हाय अस्सलाम वालेकुम। आज हम Chaman Urdu की दूसरी, तीसरी किताब का दूसरा पाठ पढ़ेंगे। ये पाठ का नाम है माँ और बाप। इससे पहले हम पहले पाठ के सवालों के जवाब देंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो आइए हम वीडियो को शुरू करते हैं। सवाल नंबर वन, हमको किसने पैदा किया? तो इसका जवाब आएगा, हमको खुदा ने पैदा किया। गाय, बैल और घोड़े किसने बनाए? गाय, बैल और घोड़े को किसने बनाया? तो इसका जवाब आएगा, गाय, बैल और घोड़े को खुदा ने बनाया। नंबर तीसरा सवाल है, चाँद और सूरज बनाने वाला कौन है? तो इसका जवाब आएगा, चाँद और सूरज को बनाने वाला भी खुदा है। अब हम पाठ शुरू करते हैं अपना। माँ और बाप। मोहब्बत, एहसान हमेशा। मोहब्बत, एहसान हमेशा। तुम्हारे माँ बाप तुमसे मोहब्बत करते हैं। तुम्हारे माँ बाप तुमसे मोहब्बत करते हैं। खाने पीने की चीज़ें देते हैं। खाने पीने की चीज़ें देते हैं। ये उनका एहसान है। ये उनका एहसान है। जो कुछ उनसे मांगो, नरमी और अदब से मांगो। जो कुछ उनसे मांगो, नरमी और अदब से मांगो। माँ बाप का हमेशा कहना मानो। माँ बाप का हमेशा कहना मानो। जिस काम को वो कहें उसको खुशी खुशी करो। जिस काम को वो कहें उसको खुशी खुशी करो। जो लड़के माँ बाप का कहना नहीं मानते वो बड़े बेअदब होते हैं। जो लड़के माँ बाप का कहना नहीं मानते वो बड़े बेअदब होते हैं। दुनिया उनको बुरा कहती है। दुनिया उनको बुरा कहती है। बड़े होकर माँ बाप की खिदमत करो।
बड़े होकर माँ बाप की खिदमत करो। माँ बाप ने तुमको पाला, खिलाया, पिलाया, कपड़े पहनाए। माँ बाप ने तुमको पाला, खिलाया, पिलाया, कपड़े पहनाए, तुम भी उनके साथ भलाई करो, तुम भी उनके साथ भलाई करो। ये दो सवाल आए हमारे में, इन दोनों के सवाल आप मुझे कमेंट में देना। सवाल नंबर वन, माँ बाप हमारे साथ क्या करते हैं? नंबर टू, हमको माँ बाप के साथ क्या करना चाहिए? इन दोनों सवालों के जवाब मुझे कमेंट में ज़रूर देना।